यदि आप लॉ पढ़ना चाहते हैं तो कहीं और क्यों जाना, हमारे ऐप को डाउनलोड करें और लॉ पढ़ें।
नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। एक विषय जो बड़े लंबे समय से हिंदुस्तान के क्वेश्चन मार्क पर लगा हुआ था, बहुत सारे लोग उस पर चिंता जताते थे, मुझको भी बहुत सारे लोग लिखते थे। वो विषय ये है कि नेटफ्लिक्स पर कुछ सीरीज़ें चल रही हैं, पाताल लोक जैसी, या अमेजन प्राइम पर कुछ सीरीज सीरीज़ें चल रही हैं जिनको मिर्ज़ापुर नाम दिया गया है या कुछ और, और इन पर जो फिल्में बनाकर रिलीज़ की जा रही हैं, इनका कोई रेगुलेशन है कि नहीं है, या ये जो वायलेशंस करते हैं उनको लेकर कोई भारत में कोई स्ट्रैटेजी है भारत सरकार की या नहीं है। ये एक बड़ा प्रश्न हमारे सबके सामने होता था और हम लोगों को सबको पता है, हमको सबको याद है कि भारत का जो बुद्धिजीवी वर्ग है वो लगातार इन पर क्वेश्चंस कर रहा है और कुछ पिटीशनें भी पीछे नेटफ्लिक्स के ख़िलाफ़ या अमेज़न के ख़िलाफ़ या वूट के ख़िलाफ़ गई थी, जिनमें कुछ सीरीज़ें चल रही हैं, कुछ फिल्में चल रही हैं जिनमें ओपन गालियों का इस्तेमाल कर दिया किया जाता है, न्यूडिटी दिखाई जाती है, स्मोकिंग दिखाई जाती है, नशेबाजी दिखाई जाती है, ड्रग्स दिखाए जाते हैं और देश विरोधी बहुत सारे सीरियल्स वो बनाते हैं जिसमें देश का वो देश की स्थिति को नहीं समझते, देश के माहौल को नहीं समझते और देश के परिस्थितियों को ना समझते हुए वो कुछ यूथ को देश के अगेंस्ट में ले जाने का काम कर रहे हैं। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में इस बात को लेकर एक पीआईएल आई। ये पीआईएल डालने वाले शशांक शेखर झा और अपूर्व अरहतिया नाम के दो व्यक्ति हैं जिन्होंने ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में एक पीआईएल डाली है और उन्होंने कहा OTT streaming digital media platforms के ऊपर कोई रेगुलेशन है कि नहीं है, वो कोई मॉनिटरिंग होगी कि नहीं होगी, कोई मैनेजमेंट ऑफ कंटेंट है कि नहीं है। और इस पर चूंकि अभी तक कोई मैनेजमेंट कंटेंट नहीं है, अभी तक जब आप फिल्म बनाते हैं तो फिल्म बनाने से पहले फिल्म सर्टिफिकेट डिपार्टमेंट के पास जाते हैं, वो फिल्म को देखते हैं, देखने के बाद वो अप्रूव करते हैं। लेकिन डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर फिल्म्स बनाकर सीधी सीधी चला दी जाती हैं और डिजिटल प्लेटफॉर्म पर इसको कोई रोक टोक या इस पर कोई वॉच या कोई मॉनिटरिंग नहीं है। तो और अब एपेडेमिक के टाइम पर, कोविड के टाइम पर हम सब जानते हैं कि बड़ी तेज़ी से लोग इन प्लेटफॉर्म्स पर आए हैं, चूँकि सिनेमा हॉल सारे बंद हो गए, चूँकि थिएटर सारे बंद हो गए और जो बड़े प्लेटफॉर्म्स होते थे वो बंद हो गए। तो अब ये नए प्लेटफॉर्म्स जो उस समय चल रहे थे वो उन्होंने एकदम स्पीड पकड़ रही और लोग इनके प्रति आकर्षित हो गए, इनकी मार्केट खुल गई और लोग सीरियल बना बनाकर अब इनको देने लगे। टीवी टीवी पर चलाने के बजाय अब इन पर नेट सीरीज़ चलती हैं। तो इन नेट सीरीज़ पर कोई रेगुलेशन नहीं है। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के सामने ये बात बिल्कुल जाहिर हुई। उन्होंने कहा Netflix, Amazon Prime, Zee five, Hotstar और इसके अलावा और वूट, इन इन इनके रेगुलेट करने के लिए क्या है। तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने अभी मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन और ब्रॉडकास्टिंग को एक नोटिस इशू किया, भारत सरकार को नोटिस इशू किया और भारत सरकार को नोटिस के अलावा उन्होंने इस प्रकार के नोटिसेस ब्रॉडकास्टिंग एंड इंटर इन वो क्या Internet and Mobile Association of India को दिए और कहा कि भाई आपके जो इंटरनेट पर जो जो ये सीरियल चल रहे हैं या सीरीज चल रही हैं, इनका कोई रेगुलेशन है कि नहीं है। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को कहा कि डिजिटल कंटेंट को लेकर, उनकी मॉनिटरिंग को लेकर, उनके जो जो रेगुलेशन है उनको लेकर आपका क्या विचार है, इस पर आप हमको गाइड करें। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने उनको नोटिस किया। मैं आपको बता दूं कि स्मृति ईरानी जिस समय इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर हुआ करती थी, उस समय मैं भी चूंकि मीडिया पर ही काम कर रहा था, आर्टिकल 370 चल रहा था उस समय, और हम मीडिया को किस प्रकार से गाइड किया जाए और मीडिया पर सही कंटेंट जाए और गलत कंटेंट ना जाए, इस पर हम काम कर रहे थे। तो हम लगातार मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग को लिख रहे थे कि मीडिया पर बहुत कुछ गलत तरीके से कश्मीर के हवाले से दिया जा रहा है, वो पाकिस्तान से रिलीज़ होता है, वो भारत के नक्सल्स रिलीज़ करते हैं, वो भारत के देश विरोधी शक्तियाँ रिलीज़ करते हैं, और जो वहाँ दुनिया भर के टेररिज्म और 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 जो सेपरेटिस्ट हैं वो रिलीज़ करते हैं, और इस प्रकार की इंटरनेट पर सब चल रहा है, आप रेगुलेशन करें। हमारी बहुत सारे पत्र व्यवहार उनके साथ हुए, बैठकें हुई इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग के साथ। उस समय स्मृति ईरानी जी इस बात के लिए सहमत हो गई थी कि वो इंटरनेट रेगुलेशन लाने वाली हैं। इंटरनेट रेगुलेशन को लेकर उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया था कि हम इंटरनेट रेगुलेशन बहुत जल्दी लाने वाले हैं। हालांकि वो देश में उस पर बहुत सारे प्रश्न खड़ा हो गए, देश में बहुत सारे क्वेश्चन मार्क्स आ गए, और उस समय कोविड वोविड का टाइम तो था नहीं, ना ही कोई इस प्रकार का बंद था कि लोग इस पर आएँ। तो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग को उसमें शांत होना पड़ा। इवन यहाँ तक हुआ कि स्मृति ईरानी जी को वो छोड़ना पड़ा, क्योंकि वो मीडिया कंट्रोल करना चाहती थी, मीडिया कंटेंट को कंट्रोल करना चाहती थी, सोशल मीडिया कंटेंट को कंट्रोल करना चाहती थी, वो इस, इस तरह की सीरीज़ के लिए एक रेगुलेशन लाना चाहती थी। और ये सब कुछ 2020 की फरवरी में हालांकि केंद्र सरकार ने उनको नोटिस किया था और कहा था कि भाई सेल्फ रेगुलेशन या कोई रेगुलेशन इसमें बनाया जाए, नहीं बन पाया था। स्मृति ईरानी जी को उस समय पद छोड़ छोड़कर दूसरे मंत्रालय उनको मिल गया था, इसलिए उस पर कोई काम उसके बाद आगे नहीं हुआ। लेकिन जब कोविड का टाइम आया तो ये सीरीज़ों की भरमार लग गई, और जो हम करना चाहते थे 2017-18 में, 18-19 में, वो काम आज होता दिख रहा है, क्योंकि हद हो गई है। इन सीरीज़ ने वल्गैरिटी दिखाने के नाम से, इनने लोगों को आकर्षित करने के नाम से कुछ भी दिखाते हैं विदाउट एनी रेगुलेशन। तो मुझे लगता है ये एक, एक अच्छा कदम है। और सुप्रीम कोर्ट जिस प्रकार से ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने एक रेगुलेशन पास करने के लिए, इंडिपेंडेंट ब्रॉडकास्टिंग करने के लिए दूरदर्शन को एक इंडिपेंडेंट बॉडी बनाने के लिए आदेश दिया था CAB के केस में, Cricket Association of Bengal versus Ministry of Information Broadcasting के मामले में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने उस समय कहा था कि इंडिपेंडेंट पब्लिक बॉडी होनी चाहिए जो रेगुलेशन लेकर आए, तभी प्रसार भारती का निर्माण किया गया था। अदरवाइज उससे पहले सरकारी चैनल सारे के सारे केंद्र सरकार की मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग के कंट्रोल में हुआ करते थे और वो जैसे चाहती थी वैसे उसको चलाती थी। लेकिन अभी अब वो एक इंडिपेंडेंट बॉडी है, एक ऑटोनॉमस बॉडी है, उस बॉडी वो अपना डिसीजन खुद लेती है कि उसके सारे चैनलों पर क्या दिखाया जाए, क्या ना दिखाया जाए और कैसे दिखाया जाए, कैसे ना दिखाया जाए, और वो किसके साथ एग्रीमेंट करेंगे, कौन सी चीज़ मार्केट में जाएगी, कौन सी नहीं जाएगी, मैच कौन सा चैनल दिखाएगा, कब दिखाएगा, कैसे दिखाएगा, क्या रेगुलेशन होगा, वो सब इंडिपेंडेंट तय करता है, सरकार तय नहीं करती। हालांकि ये अलग बात है कि सरकार अपॉइंटमेंट वहाँ के ज़रूर करती है, इसलिए ये कह लीजिए कि सरकार का इन्फ्लुएंस वहाँ पर हो सकता है, परंतु एक बॉडी एटलीस्ट इतनी इंडिपेंडेंट है कि सुप्रीम कोर्ट में वो अपने आप को प्रेजेंट कर सकती है। इसी प्रकार की एक बॉडी की मुझे लगता है न्यूज़ चैनल्स के लिए, मुझे लगता है कि जो बाकी चैनल्स हैं उनमें एक गवर्नमेंट बॉडी की आवश्यकता है। ये जो टीआरपी इश्यूज चल रहे हैं इन पर गवर्नमेंट बॉडी की ज़रूरत है। ये जो media monetering के लिए एनबीएसए जैसे संस्थान खुले हुए हैं जो प्राइवेटली चलते हैं, इन पर गवर्नमेंट की एक ऑटोनॉमस बॉडी का होना ज़रूरी है। जैसे प्रेस काउंसिल है, हालांकि प्रेस काउंसिल के पास भी उतने टीथ नहीं हैं, फिर भी प्रेस काउंसिल जैसी एक बॉडी होनी ज़रूरी है जहां पर लोग अपनी ग्रीवेंसेस को सॉल्व करवा सकें, लोग अपनी शिकायतें दर्ज करवा सकें। हालांकि स्मृति ईरानी जी ने उस समय एक अच्छा काम ये कर दिया था कि पूरे देश में हर डिस्ट्रिक्ट और हर स्टेट में media monetering सेंटर बनाने की उन्होंने एक रेगुलेशन पास कर दिया था और हर डिस्ट्रिक्ट में एक media monetering सेंटर होता है। आप अगर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से जाकर पूछेंगे या जिला प्रशासन से जाकर पूछेंगे तो वो बताएगा कि उसका हेड कौन है। हालांकि वो किसी कोने में बैठा होगा, that is a different thing, लेकिन आप वहाँ पर उस जिले में प्रकाशित होने वाले, उस जिले में चलने वाले किसी भी न्यूज़ चैनल, किसी भी चैनल की शिकायत वहाँ पर दर्ज करवा सकते हैं। अगर वो उस जिले में ही प्रसारित होता है तो वो लोग एक्शन लेंगे, अगर स्टेट लेवल का है तो स्टेट एक्शन लेगा, और अगर सेंट्रल लेवल का है तो फिर स्टेट की जो जो एजेंसी है वो सेंट्रल के मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग को भेजेगी और वो उस पर इंटर मिनिस्ट्रियल कमेटी बैठाकर उस पर एक्शन लेंगे। ये प्रोसीजर वो बना गई थी, एक रेगुलेशन 2017 में वो जारी कर गई थी, लेकिन चूंकि उनका डिपार्टमेंट बदल गया, वो दूसरे विभाग में चली गई, इसलिए उसके बाद कोई भी उस पर आगे की कार्रवाई नहीं हुई। जो अब सुप्रीम कोर्ट मुझे लगता है कि जो जिस प्रकार से उन्होंने नोटिस किया है, इस प्रकार सीएबी की जो रूलिंग है वही रूलिंग के तहत यहाँ पर एक ऑटोनॉमस बॉडी अब बन सकती है, जिससे कि भारत की जनता वहाँ पर स्वयं जाकर एक कंप्लेंट कर सकती है और इस प्रकार के चलने वाले सीरियल, इस प्रकार के चलने वाले न्यूज़ चैनल्स, इस प्रकार के चलने वाले वेब सीरीज, इस प्रकार के चलने वाले यूट्यूब या सोशल मीडिया चैनल्स, इन पर जो गलत दिखाया जा रहा है उसकी शिकायत की जा सकती है और वहाँ पर कंप्लेंट की जा सकती है और आपकी ग्रीवेंसेस सॉल्व हो सकती है। मुझे लगता है कि एक अच्छा कदम आ, सुप्रीम कोर्ट के निगरानी में या सुप्रीम कोर्ट की पहल पर उठाया जा सकता है। Thank you very much.
इस पूरी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन से हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि लॉ स्टूडेंट्स को, लॉयर्स को और आम आदमी जो लॉ जानना चाहता है वो पेड क्लासेस का लाभ ले सकता है।